नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महाराष्ट्र के जलगांव में जनता कर्फ्यू का ऐलान। कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए महाराष्ट्र के जलगांव में जनता कर्फ्यू को ऐलान किया गया है। बता दें, जलगांव के जिला अधिकारी की ओर से मंगलवार को जारी किए गए आदेश में कहा गया कि 12, 13 और 14 मार्च को जिले में जनता कर्फ्यू रहेगा। जनता कर्फ्यू के दौरान अत्यावश्यक सेवाओं को छोड़कर सब कुछ बंद रहेगा। न्यूज एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के अनुसार जलगांव डीएम अभिजीत राउत ने जनता कर्फ्यू को लेकर नियमों के बारे में बताते हुए कहा कि जलगांव नगर निगम में 11 मार्च को रात 8 बजे से 15 मार्च को सुबह 8 बजे तक जनता कर्फ्यू लगाया गया है। मौसम विभाग के अनुसार आज दोपहर बाद लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकती है। बता दें, राज्य के रांची, रामगढ़, हजारीबाग, खूंटी, गुमला, बोकारो, चतरा, गढ़वा और कोडरमा में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। वहीं कुछ जगह पर गर्जन भी होंगे। राज्य के शेष जिलों में मौसम सामान्य रूप से साफ रहेगा। मौसम में इस परिवर्तन का असर राज्य में 12 मार्च तक देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने 12 मार्च को गर्जन के साथ बारिश की संभावना जारी करते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। नंदघर का संचालन सराहनीय कदम, हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि राज्य में उद्योगों का विकास करना सरकार का लक्ष्य है। ईएसएल वेदांत समूह द्वारा बोकारो जिले में बड़ी संख्या में नंदघर संचालित करना सराहनीय कदम है। नंदघरों के शुभारंभ होने से ग्रामीण क्षेत्रों में अवस्थित आंगनबाड़ी केंद्रों को नया चेहरा देने का कार्य प्रारंभ हुआ है। ग्रामीण क्षेत्रों के बच्चों एवं महिलाओं के विकास के लिए यह एक महत्वपूर्ण प्रयास है। ये बातें मुख्यमंत्री ने मंगलवार को झारखंड विधानसभा स्थित अपने कार्यालय कक्ष में ईएसएल वेदांत बोकारो द्वारा नंदघर के उद्घाटन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। विधायकों की अनुशंसा पर 10 किलोमीटर सड़क, आलमगीर आलम। सरकार हर विधानसभा क्षेत्र में सड़कों की मरम्मत अथवा निर्माण के लिए विधायकों की अनुशंसा पर 10 किलोमीटर सड़क का काम इसी वित्तीय वर्ष में कराएगी। बता दें, पिछले साल कोविड नाइन्टीन के कारण राशि आवंटन नहीं होने की वजह से विधायक अपने क्षेत्र में सड़कों का निर्माण नहीं करा पाए थे। मंगलवार को ग्रामीण विकास विभाग के कटौती प्रस्ताव के दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष की ओर से इससे संबंधित मांगों का जवाब देते हुए ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने इसकी घोषणा की। उद्योगों की हो रही समीक्षा, हर हाल में दिलाएंगे रोजगार, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि वे राज्य में स्थापित एक एक उद्योगों की समीक्षा कर रहे हैं। किस उद्योग ने कितने स्थानीय को रोजगार दिए, कितने स्कूल व अस्पताल बनाए, स्थानीय लोगों की समस्याओं का कितना समाधान हुआ, सबकी समीक्षा वे कर रहे हैं। उन्होंने मंगलवार को विधानसभा में स्पष्ट रूप से कहा कि इस विषय को लेकर सरकार गंभीर और चिंतित है। स्थापित उद्योगों में राज्यवासियों को रोजगार मिले, इसे लेकर भी सरकार कटिबद्ध है। मुख्यमंत्री भाजपा विधायक अमर बाउरी द्वारा बोकारो के इलेक्ट्रो स्टील कंपनी के संबंध में उठाए गए मामले पर अपनी बात रख रहे थे। 12 मार्च को रांची में स्टेक होल्डर्स मीट। नई दिल्ली में पिछले दिनों आयोजित स्टेक होल्डर्स मीटिंग की अगली कड़ी में रांची में ही ऐसी ही एक बैठक के आयोजन की तैयारी की जा रही है। बता दें, कार्यक्रम में राज्य की उद्योग नीति पर व्यावसायिक घरानों और इनसे जुड़े संगठनों से भी चर्चा होगी और सभी के सहयोग से नई नीति का प्रारूप तय किया जाएगा। बैठक में उद्योगपतियों से निवेश के लिए आग्रह किया जाएगा और उनकी मांगों के अनुरूप सुविधाएँ उपलब्ध कराने की कोशिश भी होगी। बता दें, 12 मार्च को कार्यक्रम आयोजित करने के लिए तैयारियाँ युद्ध स्तर पर की जा रही है। मिड डे मील खाने से इनकार कर रहे बच्चे। राज्य में एक मार्च से आठवीं की पढ़ाई शुरू हो गई है। बता दें, इस क्लास के बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ मध्याह्न भोजन भी दिया जा रहा है। कई स्कूलों में बच्चे मध्याह्न भोजन नहीं कर रहे हैं, वहीं कई जगहों पर खुद अभिभावक आकर मिड डे मील देने से मना कर रहे हैं। बता दें, धनबाद जिले से ऐसी शिकायतें झारखंड मध्याह्न भोजन प्राधिकरण को मिली है। करोड़ों रुपए काट कर भी आँखें दिखाता है डीवीसी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को विधानसभा बजट सत्र की पहली पाली में कहा कि दामोदर घाटी निगम डीवीसी से राज्य त्रस्त है। डीवीसी केंद्रीय उपक्रम है, वह आम लोगों को नहीं उद्योग घरानों को बिजली देता है। पहले तो झारखंड के करोड़ों रुपए काट लिए और अब आए दिनों डीवीसी आँख दिखाता है। इसके खिलाफ झारखंड में कड़ी कार्रवाई के लिए विपक्ष की सहमति जरूरी है। यदि विपक्ष की सहमति हो तो बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि झारखंड में डीवीसी पर नकेल कसने के लिए कदम उठाया जाएगा। झारखंड में डॉक्टरों की हड़ताल। झारखंड में लंबित एरियर भुगतान की मांग को लेकर राज्य के सभी छह मेडिकल कॉलेज अस्पतालों की ओपीडी मंगलवार को पूरी तरह बंद रही। बता दें, रेजिडेंट और जूनियर डॉक्टरों के ओपीडी बहिष्कार का व्यापक असर राज्य भर में दिखा। रिम्स सहित सभी मेडिकल कॉलेज के ओपीडी में इलाज कराने आने वाले मरीजों को लौटना पड़ा। बता दें, साल 2016 से 19 तक सातवें वेतन मांग की लंबित राशि अभी तक रेजिडेंट डॉक्टरों को नहीं मिली है। झारखंड में बासठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से इकतीस, पूर्वी सिंहभूम बारह, धनबाद छः, बोकारो चार, रामगढ़ दो, हजारीबाग दो, सरायकेला एक, सिमडेगा दो, दुमका से दो मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख बीस हज़ार तीन सौ चौहत्तर है। वहीं एक लाख अठारह हज़ार सात सौ सतासी लोग स्वस्थ हुए और एक हज़ार तिरानवे की मृत्यु हो गई। झारखंड में चार सौ चौरानवे एक्टिव केस हैं। भारत में सोलह हज़ार आठ सौ छियालीस नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख अंठावन हज़ार उनासी है। वहीं एक्टिव केस एक लाख इक्यासी हज़ार एक सौ तैंतालीस है।
आईआरसीटी का ऑफिस एवं सतलज एक्सप्रेस का रांची तक विस्तार। रांची में रेल सुविधाओं के विस्तार और नई ट्रेन के परिचालन को लेकर मंगलवार को रांची के सांसद संजय सेठ ने रेल मंत्री पीयूष गोयल से मुलाकात की। बता दें, इस दौरान उन्होंने रेल मंत्री से रांची में विभिन्न ट्रेनों के ठहराव एवं नई ट्रेन को परिचालन को लेकर चर्चा की। लुधियाना से धनबाद तक चलने वाली गंगा सतलज एक्सप्रेस का परिचालन रांची तक करने एवं रांची में आईआरसीटी का ऑफिस खोलने समेत कई मांगे रखी। रेल मंत्री ने इन सभी मुद्दों पर सकारात्मक और सार्थक पहल करने का आश्वासन दिया है। दल बदल मामले में स्पीकर ने हाई कोर्ट से मांगा समय। भाजपा नेता बाबूलाल मरांडी से जुड़े दल बदल मामले में झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो की ओर से महाधिवक्ता ने हाई कोर्ट में पिछली सुनवाई के दौरान चार सप्ताह का समय मांगा था, लेकिन उस दिन सुनवाई कोर्ट में नहीं बैठने के कारण टल गई थी। मंगलवार को फिर स्पीकर की ओर से छह सप्ताह का समय मांगा गया है। दुबई में फंसे गुमला के दो मजदूर लौटे सकुशल। दुबई में फंसे गुमला के घाघरा प्रखंड के नौडीहा बरटोली गाँव के मजदूर सुनील भगत व डुको गाँव के अजय उरांव को सकुशल वापस लाया गया है। बता दें, पिछले दिनों मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दोनों मजदूरों को वापस लाने के लिए विदेश मंत्रालय से बात की थी। झारखंड में आज से सेना बहाली। झारखंड की राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में 10 मार्च से 30 मार्च 2021 तक सेना में बहाली होनी है। इसकी तैयारी अंतिम चरण में है। बता दें, रांची जिला प्रशासन ने Army rally को लेकर तैयारियों का जायजा लिया ताकि Army rally में शामिल होने वाले युवाओं को किसी तरह की परेशानी न हो। रांची में अब शहर की दो सिटी बसें केवल महिलाओं के लिए आरक्षित। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर रांची नगर निगम ने शहर की महिलाओं को सौगात दी है। बता दें, सोमवार को नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने घोषणा की है कि शहर में अब दो सिटी बसें केवल महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। बता दें, दोनों बसें गुलाबी रंग की होगी। नगर आयुक्त निगम सभागार में आयोजित प्रदर्शनी में अपनी बातें रख रहे थे। झारखंड के आठ शहरों की हवा होगी शुद्ध। झारखंड के आठ शहरों में हवा को शुद्ध करने के लिए एक्शन प्लान बनाया जाएगा। बता दें, इन शहरों में रांची, धनबाद, चाईबासा, रामगढ़, हजारीबाग, पाकुड़, दुमका और साहिबगंज शामिल हैं। उक्त आठ शहरों में हवा शुद्ध करने के लिए केंद्र सरकार भी मदद करेगी। लालू यादव अगली सुनवाई 12 मार्च को। चारा घोटाला के डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट पाँच करोड़ रुपए की अवैध निकासी के मामले में अभियोजन पक्ष की ओर से सीबीआई कोर्ट में बहस शुरू हो गई। बता दें, सीबीआई की ओर से विशेष लोक अभियोजन बीएमपी सिंह ने बहस की। सीबीआई के विशेष जज एसके शशि की अदालत ने बहस के लिए अगली तिथि 12 मार्च निर्धारित की है। रांची महिला कॉलेज में सीबीआई का छापा। रांची के महिला कॉलेज रांची में सीबीआई ने छापा मारा। बता दें, मामला व्याख्याता नियुक्ति घोटाले से जुड़ा है। इसकी जांच के लिए सीबीआई महिला कॉलेज पहुंची। सीबीआई ने एक प्रोफेसर ममता क्रिकेटा को हिरासत में लिया है। बता दें, ममता इंग्लिश की शिक्षिका है। 2008 में इसकी नियुक्ति हुई थी।
लोहरदगा शहरी क्षेत्र से बच्चा चोर महिला को लोगों ने पकड़ा। लोहरदगा शहरी क्षेत्र में मंगलवार को एक महिला ने एक बच्ची को चोरी करने का प्रयास किया। समय रहते स्थानीय लोगों को इसकी भनक लग गई और लोगों ने महिला को शहर के पावरगंज चौक के समीप धर दबोचा। बता दें, बच्ची को सकुशल बरामद कर लिया गया है। यह मामला लोहरदगा शहरी क्षेत्र के न्यू आजाद बस्ती का है। झारखंड की राज्यपाल ने लिया टीका। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने मंगलवार को रांची के सदर अस्पताल में कोरोना का टीका लिया। बता दें, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू कोरोना वैक्सीन के लिए सुबह ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट अस्पताल पहुंची। वैक्सीन लेने के बाद उन्होंने कहा कि मुझे वैक्सीन लेने में देरी हुई, लेकिन लोगों को वैक्सीन के लिए बढ़ चढ़कर आगे आना होगा। धन्यवाद।